नमस्ते आज की चमतकार को सुनने से पहले श्रीकलकी के प्रकटित बोध को देखते हैं जब आप प्रेम का हर स्वरूप में पोशन करते हैं जीवन तब संपूर्ण होता है और अब आज का चमतकार बबनपूर गंजम ओडिशा से मैं लक्ष्मी लेंग काम हूँ पहले पहल मैं कलकी के चरणान व्रिंद को अनंत कोडि प्रणाम करती हूँ मुझे नहीं मालुम था कि श्रीकलकी कौन है या क्या है हमारे गाओं में एक पूजा देखने के बाद और कलकी का महत्मे सुनने के बाद मैं भी अपने घर एक श्रीमूर्दी ले गई मैंने करुणा मैंकलकी से प्राथना करने का तय कर लिया था जीवेन के उस पड़ाओ पर हम घर पर अकलपनी आर्थे कटनाईयों से गुजर रहे थे मेरे पती 15 साल से बेरोजगार थे और घर पर 5 प्राणी थे वो तब तक कोई भी नौकरी पार्णे में असफल रहे थे हम लोग किसी तरह कुछ भी छोटा मोटा काम करके बड़ी मुश्किल से घर चला रहे थे किसी दिन हमको बहुत हुआ तो 50 रुपए ही मिलते थे इस पैसे में हम पाचों पूरे दिन का खाना खाते थे बाकी दिन हालत इससे भी बड़तर होती थी पूरे दिन कोई पैसा नहीं मिलता था तो फाका करना पड़ता था घर की आर्थिक स्थिती इतनी बड़तर थी ऐसी समय पर मुझे मालुम हुआ कि कलकी से प्रात्ना करने से हमारी सारी परिशानियां चमतकारिक रूप से गायब हो जाएंगी इसलिए मैंने दिन में दो बार एक बार सुभह और एक बार शाम को मुल मंत्र का जाप करना शुरू कर दिया मैंने अपनी सारी परिशानियां श्रीमूर्ती के सामने बैठ कर बता दी दो दिन के अंदर करुणा मैं और दयावान कलकी ने मेरे पती को पास के चीनी की फैक्टरी में नौकरी दिलवा दी चीनी फैक्टरी के मारिक खुद हमारे घर आये और चमतकारिक रूप से 40,000 रुपे की तंखा पर मेरे पती की इस नौकरी का प्रस्ताव दिया इस असाधारन दिन के बाद से परिवार में कोई आर्थिक समस्या नहीं रह गई है हर एक संकर धीरे धीरे अपने आप ही दूर हो गया है अब हम बाहुल्य, आरोग्य, संपता और आनंद से परिपून जीवन जी रहे हैं कलकी के अनुग्रह से हमारे जीवन में 180 डिगरी परिवर्तन आया कोटी कोटी धन्यवाद कलकी, हम जीवन पर्यंत आपके रणी रहेंगे